जब submarines पहली पहली बार बनाई गई थी और देशों की मिलिट्री ने इसको यूज करना शुरू किया था, तो किसी ने भी इसको सीरियसली नहीं लिया था। लोगों को लग रहा था कि ये जो, जो सबमरीन है इसको सिर्फ इस्तेमाल किया जाएगा दुश्मन के शिप्स के बारे में पता लगाने के लिए कि कहाँ पे शिप्स हैं, कहाँ पे मूवमेंट हो रहा है, हमको कहाँ पे अपनी शिप्स को डिप्लॉय करना चाहिए। तो World War 1 जब स्टार्ट हुआ तब उस समय भी मिलिट्री लीडर्स ये कह रहे थे कि जो भी नेवीज हैं उनकी ताकत डिसाइड होगी उनकी ड्रेडनॉट से, यानी बैटलशिप से, और जितनी बड़ी आपकी बैटलशिप है उतनी ताकतवर आपकी नेवी होगी। submarines की ताकत को कोई भी सीरियसली नहीं ले रहा था। तो इसीलिए World War 1 जब स्टार्ट हुआ तो जो एलाइड पावर स्टार्टिंग में थी, फ्रांस और ब्रिटेन, इन लोगों की जो नेवल स्ट्रैटेजी थी उसका हिस्सा submarines नहीं था। मतलब उन्होंने जो प्लान किया था उसमें उन्होंने ये प्लान नहीं किया था कि submarines के साथ कैसे डील किया जाए। बट शुरू के 3-4 महीनों में ही इतनी सारी शिप्स डुबा रही थी जर्मनी की U-Boats, जर्मनी की submarines, कि भाई Allied navy बिल्कुल घबरा गई कि यार इतना तगड़ा डैमेज कैसे हो रहा है, और इसके बारे में हमने कुछ सोचा ही नहीं था कि इसको हम कैसे डील करेंगे। शुरुआत के महीनों में जब उनकी शिप्स लगातार डूब रही थी और जर्मन U-Boats जबरदस्त सक्सेस हासिल कर रही थी, तो जो Allied navy के कमांडर थे वो तो ये तक कह रहे थे कि हमारी जो शिप्स डूब रही हैं ये submarines नहीं डुबा रही हैं, ये जो नीचे पानी में माइंस लगी हैं, माइंस इन शिप्स को डुबा रही हैं। माइंस बेसिकली क्या होता है कि पानी के अंदर आप बड़े-बड़े बॉम्ब्स लगा देते हो, जो उन बॉम्ब्स की पोजीशन फिक्स रहती है पानी के अंदर, तो जब भी उसके पास से कोई शिप गुजरती है तब वो माइन एक्सप्लोड करती है। तो एलाइड लीडर्स माइंस को दोष दे रहे थे कि वो माइंस उनकी शिप डुबा रही है, बट एक्चुअली उनकी शिप डुबा रही थी यू-बोट। बट इस बात को वो लोग एक्सेप्ट नहीं करना चाहते थे कि यू-बोट इतनी खतरनाक हो सकती है। बट धीरे-धीरे टाइम बीतता गया और जब ये दिख गया कि U-Boats को कोई चैलेंज नहीं कर सकता और U-Boats बहुत ताकतवर हैं, तब फिर इनके कमांडर्स ने माना कि हाँ भाई ये एक बड़ा खतरा है और इसको हमको डील करना पड़ेगा। परंतु अब समस्या ये थी कि उन्होंने मन में तो मान लिया है कि इससे हमको लड़ाई करनी है, बट उनके पास कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, कोई तरीका ही नहीं था जिससे हम सबमरीन को रोक पाए। देखिए सबमरीन का जो सबसे बड़ा एडवांटेज होता है सबमरीन, क्योंकि वो सबमर्ज हो जाती है पानी के अंदर, वो ऊपर आएगी, अपना जो भी सर्वेलेंस करना है ऊपर हवा खाएगी सबमरीन, उसके बाद उसको किसी के ऊपर अटैक करना है किसी शिप के ऊपर, तो पानी के नीचे चली जाएगी। तो इस वजह से जो सरफेस नेवी होती है, जो पानी के ऊपर रहते हैं, वो, वो कुछ कर ही नहीं सकते उसको, क्योंकि पानी के अंदर है। स्पेशली उस जमाने में, मैं लगभग 100 साल से पहले की बात कर रहा हूँ, 1915-16, ठीक है, तो उस समय कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो उन लोगों को था कि हम इसके साथ सबमरीन के साथ डील कैसे करें। तो देखिए हर सबमरीन के पास एक पेरिस्कोप होता है। पेरिस्कोप एक तरह का एक डिवाइस होता है जो सबमरीन के ऊपर लगा होता है और एक लंबा सा एक मतलब मेटालिक एक पीस होता है, वो बड़ा लंबा सा, और उसके ऊपर शीशा लगा रहता है। तो मान लीजिए कि आप सबमरीन के अंदर बैठे हैं और सबमरीन पानी के नीचे है और आपको देखना है कि पानी के ऊपर क्या हो रहा है, कोई शिप्स हैं, कहाँ कहाँ कितनी शिप्स हैं। तो आप क्या करोगे, अपने पेरिस्कोप को से बाहर निकालोगे पानी के ऊपर, और आपकी सबमरीन पानी के नीचे है, तो आप आराम से सबमरीन में बैठ के अंदर से देख सकते हो कि हाँ भाई बाहर क्या क्या चल रहा है। तो ये पेरिस्कोप जो होता है ये एक तरह से सबमरीन की सबसे बड़ी ताकत और यही सबसे बड़ी उनकी वीकनेस होती है। क्योंकि First World War में क्या हुआ था, जब उन्होंने देखा कि ये submarines पानी के अंदर चली जाती है अटैक करके, हम इनको पकड़ नहीं पाते, इनको ढूंढ नहीं पाते, तो उनके पास एकमात्र रास्ता ये था कि जब इनका पेरिस्कोप बाहर आएगा तो ये जितनी भी बाहर पानी पे शिप्स होती थी वो पेरिस्कोप को ढूंढती थी कि पानी में पेरिस्कोप दिख रहा है क्या, दिख रहा है क्या, अरे वो रहा। जहां पेरिस्कोप दिखा मतलब वहां पे सबमरीन है। और साथ ही साथ जब सबमरीन चल रही है पानी के नीचे और उसके ऊपर पेरिस्कोप निकला हुआ है और पेरिस्कोप ऐसे चल रहा है पानी में, तो जब वो आगे बढ़ रहा है तो उसके पीछे एक झाग निकलता है जिसको वेक कहते हैं। जैसे शिप चलती है पानी पे तो पीछे झाग छोड़ती है, वैसे पेरिस्कोप भी झाग छोड़ता है। और जैसे ही जो भी पानी के ऊपर शिप्स है उन्होंने देखा कि वहां से पतला पतला झाग निकल रहा है, मतलब वहां पे एक सबमरीन है। तो मान लीजिए कि एक शिप ने देखा कि सबमरीन है, तो तुरंत यहां से वो शिप उसको उस उस लोकेशन पे जाती थी और वहां से फिर छोटे छोटी अपनी बोट्स लॉन्च करती थी। उन बोट्स पे कुछ सेलर्स होते थे और आप यकीन मानिए कि वो उस उस पेरिस्कोप को फॉलो करते थे, उसके साथ साथ सबमरीन के साथ साथ चलते थे। सबमरीन तो पानी के नीचे है और ऊपर छोटी छोटी बोट्स चल रही हैं सबमरीन के साथ, और पेरिस्कोप के ऊपर हथौड़े से वार करते थे। <laughs> उनके पास और कोई तरीका ही नहीं था, सिर्फ हथौड़े मार मार के वो पेरिस्कोप को तोड़ने की कोशिश करते थे। और कई बार तो ये भी करते थे कि पेरिस्कोप के ऊपर एक दो तीन बॉम्ब फिट कर दिए ताकि जब सबमरीन नीचे जाए तो पेरिस्कोप ब्लास्ट करे और सबमरीन को डैमेज हो। इतने आप सोचिए, इतने रूडिमेंट्री, इतने बेसिक तरीके लगा रहे थे वो सबमरीन के साथ डील करने के लिए, क्योंकि सबमरीन को आपने देख भी लिया एक बार तो उसके बाद भी उसको डुबाने का इनके पास कोई तरीका नहीं था। यहां तक कि 1917 तक आते आते भी जब अमेरिका भी World War 1 में इन्वॉल्व हो गया था, तो अमेरिका ने भी अपनी नेवी को, अपने वेसल्स को ये ऑर्डर किया था कि जैसे ही आपको सबमरीन दिखती है तो या तो आप तुरंत भागो वहां से, या फिर आप उस सबमरीन को जाके रैम करो, मतलब उसको ऐसे जाके टकराओ उसके साथ, क्योंकि उनके पास कोई टेक्नोलॉजी इतनी रिलायबल नहीं थी कि सबमरीन को डुबाया जा सके। बट ब्रिटेन में एक कमेटी थी जिसका नाम था सैक, यानी सबमरीन अटैक कमेटी। इन्होंने 1913 में एक एक थ्योरी में एक प्लान उन्होंने बनाया। वो प्लान एक ऐसी डिवाइस का था कि उस, वो डिवाइस एक माइन की तरह रहेगी जिसको आप ड्रॉप कर सकते हो, यानी पानी के नीचे वो जाएगी और अलग अलग डेप्थ पे जाके वो जो माइन है वो ब्लास्ट हो सकती है। इसके अगले साल यानी साल 1914 में एक British Navy का एक इंजीनियर था, उस बंदे का नाम था हर्बर्ट टेलर, और इसने एक हाइड्रोस्टैटिक वॉल्व का इन्वेंशन किया। और इसकी वजह से फायदा ये हुआ कि इसको आप लगाओ एक बॉम्ब के ऊपर और उस बॉम्ब को आप पानी में छोड़ोगे तो आप सेट कर सकते हो कि वो बॉम्ब किस गहराई पे जाके एक्सप्लोड करेगा। मतलब ऐसा नहीं कि आपने बॉम्ब गिराया तो उन्होंने एक्सप्लोड कर गया, ऐसा नहीं, वो जाएगा पानी के नीचे 10 फीट, 20 फीट, 40 फीट, 50 फीट हिट करते ही ब्लास्ट। फिर 50 के बाद उन्होंने इसमें और सेटिंग की और सेटिंग की, उसको उसको उन्होंने फिर रेंज का उसमें डिफरेंस ऐड किया। तो कोई कोई माइन आप सेट कर सकते हो कि 50 पे जाके एक्सप्लोड करेगा, कोई जाके एक्सप्लोड करेगा 100 पे। तो मान लीजिए कि आप एक शिप हैं, पानी के ऊपर हैं, ठीक है, और आपको दिखाई पड़ा कि वहां एक पेरिस्कोप दिख रहा है आपको, तो आप तुरंत वहां पे अपनी शिप को लेके जाओगे और वहां पे जाने के बाद अपना जो आपके पास माइन जो है उस उस माइन में आप एक सेट कर दोगे डेप्थ की इस डेप्थ पे जाके ये एक्सप्लोड होना चाहिए। ये डेप्थ सेट करने के बाद उसको आप छोड़ दोगे पानी में, फिर वो जाएगा नीचे नीचे नीचे, उस जो आपने डेप्थ सेट की है उस पर आके वो एक्सप्लोड हो जाएगा। अगर उसके एरिया में सबमरीन है तो सबमरीन को डैमेज करेगा।
तो ये जो ड्रॉपेबल माइन इन्होंने बनाई थी, इसका नाम था डेप्थ चार्ज। 1917 तक आते आते ये टेक्नोलॉजी उन्होंने एकदम ऑलमोस्ट परफेक्ट कर ली थी और उसमें उन्होंने डिफरेंट सेटिंग्स ऐड कर दी थी कि 50 फीट पे एक्सप्लोड करेगा 100 फीट पे 150 200, ये पूरी सेटिंग उन्होंने अच्छे से परफेक्ट कर ली थी। बट इस टेक्निक को पूरी तरह परफेक्ट करने के पहले ही लार्ज स्केल प्रोडक्शन शुरू हो गया था डेप्थ चार्जेस का। तो 1916 में ही उन्होंने अपनी शिप्स को ये डेप्थ चार्जेस देने शुरू किए। बट स्टार्टिंग में डेप्थ चार्जेस बहुत कम क्वांटिटी में बन रहे थे क्योंकि उनको इस टेक्नोलॉजी का पूरी तरह अंडरस्टैंडिंग नहीं हुआ था। इसीलिए 1916 में एक शिप को सिर्फ दो डेप्थ चार्ज मिलते थे। तो आप सोचिए कि आपको कितना संभाल के उस डेप्थ चार्ज को यूज करना है। और पहली बार एक डेप्थ चार्ज से जब एक सबमरीन डूबी तो वो था 22 मार्च साल 1916 आयरलैंड के पास। तो ये पहली बार था जब यू बोट को एक डेप्थ चार्ज ने डुबाया। और इसके अगले महीने अप्रैल में जर्मन्स को पता चला कि भाई इनके पास एक नई एक डिवाइस आ गई है जिसको डेप्थ चार्ज कह रहे हैं और इससे वो submarines को डुबा सकते हैं। फिर 1917 में हर शिप को चार चार डेप्थ चार्जेस मिलने शुरू हुए और 1918 तक आते आते बड़ी बड़ी जो बैटल शिप्स थी ड्रेडनॉट्स, उनको 40 से 50 डेप्थ चार्जेस देने लग गए थे। डेप्थ चार्ज का कॉन्सेप्ट ये होता है कि आपको लग रहा है कि उस एरिया में सबमरीन है तो वहां पे आप डेप्थ चार्ज ड्रॉप कर दोगे, बट ये एक गेस होता है, अभी भी आपको कंफर्म नहीं होता कि आप एक्चुअली सबमरीन को डुबा दोगे। तो ऐसा बहुत बार होता था कि डेप्थ चार्ज डुबाया और वहां वो ब्लास्ट हुआ और वहीं पे सबमरीन भी आसपास, बट सबमरीन को डैमेज हुआ, सबमरीन डूबी नहीं। तो कई बार ऐसा होता था कि एक सबमरीन को डुबाने के लिए 40, 50, 60 डेप्थ चार्ज भी लगाए, फिर भी सबमरीन डूब नहीं रही है। तो कुल मिला के डेप्थ चार्ज एकदम परफेक्ट सॉल्यूशन नहीं था, बट ये एकमात्र सॉल्यूशन था जिसकी वजह से अब यू बोट्स को खतरा हो गया था। और यू बोट्स की जो कंप्लीट सुप्रीमेसी थी पानी में कि उनको कोई टच भी नहीं कर सकता, वो अब खत्म हो गई थी। तो ये जो डेप्थ चार्जेस थे जिनका आविष्कार हुआ था World War 1 के दौरान, आज भी उन्हीं डेप्थ चार्जेस को उनमें बहुत इंप्रूवमेंट कर दिया गया है, उनमें बहुत टेक्नोलॉजी इंप्रूव कर दी गई है, बट डेप्थ चार्जेस आज भी इस्तेमाल होते हैं submarines को डुबाने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करें।